बागपत जिले के बिनौली थाना इलाके में 10 दिन पूर्व खेतों में रखवाली करते हुए एक किसान की निर्मम हत्या की वारदात का पुलिस ने आज खुलासा कर दिया। किसान का हत्यारा कोई और नहीं बल्कि उसका सगा छोटा भाई ही निकला, जिसने जमीन के बंटवारे को लेकर अपने बड़े भाई की भाला गोपकर हत्या कर दी थी और मौके से फरार हो गया था। फिलहाल पुलिस ने हत्यारे भाई को गिरफ्तार कर उसकी निशानदेही पर हत्या में प्रयुक्त भाला भी बरामद कर लिया है। दरअसल आपको बता दें कि मामला बिनौली थाना क्षेत्र के बिजवाड़ा गांव का है, जहां 16 अगस्त की रात को किसान पदम सिंह अपने खेतों पर बैंगन की रखवाली करने के लिए गए हुए थे और वहां पर उसकी भाला घोंपकर हत्या कर दी गई थी।
ये बिनौली थाना अंतर्गत एक गांव बिजवाड़ा है, जिसमें 16/17 अगस्त की रात को एक हत्या हुई, जो कि अज्ञात में जिसको दर्ज किया गया। पदम सिंह नाम के एक 62 वर्ष के आयु के व्यक्ति की हत्या हुई थी और बहुत ब्रूटल मर्डर था। इसमें काफ़ी धारदार और नुकीले हथियारों से उस पर वार किया गया था। तब से हमारी टीम लगी हुई थी एडिशनल साहब के नेतृत्व में और जो हमारे सीओ साहबान हैं वहाँ पे, सीओ साहब और जो थाना अध्यक्ष हैं उनके नेतृत्व में लगे रहे। इसमें जो अभी चीज़ें खुल करके सामने प्रकाश में आया, इसका सगा भाई है, उसी ने इसकी हत्या की थी, काला। और मेन इसका मोटिव जो था हत्या करने के पीछे वो ज़मीनी विवाद था। क्योंकि जिसने हत्या की है उसकी शादी नहीं हुई है और उसका कहना ये था कि मेरे हिस्से की ज़मीन भी मेरे पिता ने मेरे भाइयों को दे दी या उनको बेच बेच करके दे रहा था, और जब मैं उसकी मांग करता था तो ये सब मुझे बेरहमी से पीटते थे। उस दिन भी इनका कुछ आपस में झगड़ा हुआ था, मारपीट भी हुई थी। कुछ जिस व्यक्ति की हत्या हुई है उन्होंने इसको मारा था या गाली दी थी, तो इसने क्रोध में आकर के बल्लम से उन पे वार किया और बाद में फिर लाठी से भी उनके ऊपर वार किया था।
कुल मिला कितनी ज़मीन का विवाद है और ये जो हत्यारोपी है क्या करता है?
हत्यारोपी मजदूरी करता है और कोई इसका बधा हुआ पेशा नहीं है, घूमता रहता है यहाँ वहाँ। गांव में कम ही रहता था, ज़्यादातर गांव के बाहर ही रहता था, बीच बीच में आता रहता था। लेकिन इसको जब भी आता था तो घर वाले अपमानित करते थे या भगा देते थे, मारपीट करते थे, जिससे क्षुब्ध होकर के उसने इस घटना को कारित किया।
जमीन कितने बीघा का विवाद है पूरा?
ये टोटल 5 भाई हैं, इनके पास कुल 60 बीघे के आसपास की ज़मीन थी। 60 बीघे में जो भी इनके हिस्से में आती हो, लेकिन इसको दिया नहीं गया था, कोई भी ज़मीन इसको मिली नहीं थी। इसी बात से ये आक्रोशित था।
Thank you.
Thank you.
मृतक का बेटा नीटू जब सुबह खेत में पहुंचा तो उसने वहां पर अपने पिता की लाश को खून से लथपथ देखा। वहीं कुछ दूरी पर हत्या में उपयुक्त भाला भी पड़ा हुआ था। वहीं हत्या की वारदात की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और वारदात की तफ्तीश में जुट गई, जिसके चलते पुलिस ने आज हत्या की वारदात का खुलासा किया। हत्या किसी और ने नहीं बल्कि मृतक के छोटे भाई सुरेंद्र ने ही जमीन के बंटवारे को लेकर की थी और हत्या में उपयुक्त भाला भी झाड़ियों में फेंककर वहां से फरार हो गया था।
पकड़े गए आरोपी ने पुलिस को बताया कि उसके पिता और भाई जमीन का बंटवारा नहीं कर रहे थे, जिसके चलते ही उसने वारदात को अंजाम दिया। फिलहाल पुलिस ने हत्यारों को जेल भेज दिया है।